साथियों पूरा देश चाहता है कि भारत महाशक्ति बने दुनिया भारत का दम देखें लेकिन भायों बहनों लेकिन ये काम कोई कमजोर दीली ड्हाली मजबूर सरकार कर सकती है क्या कर सकती है क्या भायों बहनों जब सरकार मजबूर होती है दीली ड्हाली होती है जोड तोड की होती है तो फिर कभी ग्यारा महिने में कभी एक साल में कभी डेड़ साल में कभी दो साल में प्रदान मंत्री बदल जाता है सरकार बदल जाती है डेश की गाड़ी चलती ही नहीं है भायों बहनों क्या आप ऐसी सरकार बनाना पसंद करेंगे क्या तो भारत को ऐसी सरकार मजबूत बना सकती है क्या बारत को नई उचाई पर पहुचाने के लिए सरकार भी मजबूत होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए ये मजबूत सरकार ये सपा बसपा वाले दे सकते हैं क्या कोई संभावना है क्या अरे वो उत्तर प्रदेश में अकेले सरकार चलाते थे कभी मजबूत ही दिखाई दी थी क्या ये मजबूत सरकार कॉंग्रेस और उसके जो महा मिलावटी लोग है वो दे सकते हैं क्या जब आप तो आखर से भी आना चाहिए दे सकते हैं क्या साथियों ये याद रखिए कि महा मिलावटी दल देश भर में जितनी कम सिटों पर लड़ रहे हैं उन में से जादा तर वो जमानत बचाने के लिए मानत कर रहे हैं जितने का तो सवाल ही नहीं है आप मैं जो बात कह रहा हूँ आपको सच लगती है मेरी बात सच लगती है लगती है आप जो लोगों में जाते हैं यही सुनके आते हैं ना लोग एक तरफा मोदी मोदी वोड करने के लिए तयार है कि नहीं है जो आप बहराईच में देखते हैं जो गौंड़ा में देखते हैं जो सावचि में देखते हैं पूरे हिंदूस्तान में ऐसा ही है जी चार चरणों के चुनाओं के बाद हालत तो ये है कि नेता विपश्का पद मिलेगा के नहीं मिलेगा प्रतिपश्का नेता बनने का भी मौका मिलेगा के नहीं मिलेगा 2004 में तो मिला नहीं और इस बार तो जनता इतने गुस्से में है कि 2019 में भी उनको कूछ नसीब होने वाला नहीं है है कि 2014 में भी नहीं मिला 2019 में भी जनता प्रतिपश्का नेता बनाने को तयार नहीं है कि जो लोग है कि पचास पच्पन सीट लेकर के कि बीपश्का नेता बनने की स्थिति में नहीं है वो प्रधान मंत्री बनने के लिए दर्ची के पास कपड़े सिला रहे हैं बताओ यह लोग चाहते हैं कि किसी भी तरह खिचड़ी सरकार बन जाए कमजोर सरकार बन जाए और इनका प्रधान मंत्री बनने का सपना फिर तै करेंगे तीन महीने तुम प्रधान मंत्री तीन महीने वो प्रधान मंत्री तीन महीने वो प्रधान मंत्री साल भर निकाल दो आपको ऐसी बात मंजूर है क्या ऐसे लोगों को वाकई देश की कोई चिंता है क्या आपकी चिंता है क्या आपके भविश्य की चिंता है क्या आपके बच्चों के भविश्य की चिंता है क्या भाईयो बेनो आप मुझे बताइए इस देश को कौन मजबुत सरकार दे सकता है वहाँ पीछे से आवा जाने चाहिए कौन मजबुत सरकार दे सकता है साथियों आपका ये आशिरवाद आपका प्यार मैं इसके लिए आपका आभारी हूँ लेकिन ये भी तो सोचिये कि मोदी तभी मजबुत सरकार दे पाएगा जब बहराइच का, गौन्डा का, सावस्षी का, केसर गंज का एक एक वोट कमल के निशान पर पड़ेगा पड़ेगा अगर पड़ेगा तो मान लिजिए पहले से भी मजबुत सरकार बना के दूँगा झाल झेवार झाल झाल